हेलो प्यारे बच्चों, सुनी लिया दुआ यूटूब चैनल पर आपका स्वागत है, चलते हैं प्रशनावली च्यार दस्मलों दो पर पसंद संख्या एक, निमलिक्त विकल्पों में से कौन सा विकल्प सत्ते है और क्यों? y बरावर है, 3x जमा 5 एक एडिविती हल है, या केवल दो हल है, या एपरिमित रूप से अनेकल है, हमारे पास y बरावर 3x जमा 5 एक रिख्षिक समीकर्ण है क्योंकि इसको में लिए सकते हैं 3x गटा y जमा 5 बराबर 0 तो ये एक रेखिक समीकर्ण है तो रेखिक समीकर्ण होता है उसके अनिक हल होते हैं तो इसका अंसर हो जाएगा A प्रीमी तरूप से अनिक हल लेकिन इसको में थोड़ा सा और अच्छी तरह समझेंगे कैसे देखिए किसी भी समीकर्ण के हल से मतलब है उस समीकर्ण में चर के वे मान जो उसके अंदर रखने पर वो समीकर्ण को संटूष्ट करे कहने का मतलब ही है यहाँ पर X और Y का वहाँमान जो इसके अंदर हम रखें तो इस समीकन के दोनों पक्स यह बायां पक्स और यह दायां पक्स दोनों अपस में क्या हो जाएं? बराबर तो हम कहेंगे कि वे चर के मान हैं जो वे इस समीकन के हल हैं तो इसमें समझने वारी बात यही है कि समीकर्ण का हल वो होगा चर का वहमान जो समीकर्ण में रखने पर समीकर्ण के दोनों पक्ष बराबर हो जाएं तो यहाँ पर हम सबसे पहले ही समीकर्ण के अंदर Y का मान लेते हैं या हम X कमान भी ले सकते हैं Y का भी चलो हम Y कमान लेते हैं Y कमान हमने लिया 0 तो Y कमान 0 लेने पर यहां समीकन में रखेंगे तो हमारे पास यहां से X कमान आएगा यहां Y कमान 0 रखो 0 बराबर 3X जमा 5 और यहां से हमारे पास 3X बराबर हो जाएगा माइनस 5 और x बराबर हो जाएगा माइनस 5 बटे 3 यानि कि x का मान है माइनस 5 बटे 3 और y का मान है 0 ये इसका एक हल है इसको हमने ए मान लिया इसी परकार हम x का मान लेते हैं 0 x का मान हमने लिया 0 x का मान 0 लेने पर y का मान देखते हैं क्या आता है x का मान 0 यहाँ पर रखो y बराबर हो जाएगा 3 गुना 0 0 जमा 5 यानि कि 5 तो x का मान 0 और y का मान 5 ये भी समीकन का एक हल होगा इसको हमने भी मान लिया आगे करते हैं हम x का मान 1 लेते हैं x का मान इस समीकन में रखेंगे तो यहाँ से y बराबर हो जाएगा 3 गुना 1 जमा 5 ये आएगा 8 तो x का मान 1 और y का मान 8 ये भी समीकन का एक हल होगा इसे प्रकार हम x का मान 0 लेते हैं यहाँ पे रखेंगे x बराबर 0 है तो समीकन में रखने पर x का मान 0 y आएगा तीन गुना 0 जमा 5 और ये हो जाएगा 5 तो x का मान 0 y का मान 5 ये भी इसका एक हल होगा यहाँ पर हमने पहले वैसे मान निकाल लिया था x का मान 0 लेकर के कोई नहीं हम x का मान और ले लेते हैं x का मान हम यहाँ पर एक लिया 0 लिया अब हम y का मान लेकर देखते हैं y का मान हम ले लेते हैं एक यहाँ पर हमने y का मान 0 लिया था हम y का मान एक लेते हैं यहाँ पर रखेंगे तो एक बराबर तीन एक्स जमा 5 यहाँ से हमारे पास तीन एक्स बराबर हो जाएगा 5 को X बराबर हो जाएगा घटा च्यार बटे तीन यानि X का मान घटा च्यार बटे तीन और Y का मान एक ये भी इसका एक हल होगा तो एक ये हल होगा एक ये कोई साइक ले सकते ही ये होगा एक हल इसका ये होगा एक हल हमारे पास ये है यानि कि हम इसके अंदर X और Y का कुछ भी म अनेक आ रहे हैं, X का कोई मान लेंगे तो उसके लिए Y का कोई मान जुरूर आएगा, Y का मान लेंगे उसके लिए X का कोई मान जुरूर आएगा, इस प्रकार हम X, Y के अनेक वेलू लेकर के अनेक मान लेकर के बहुत से हल ढूंड सकते हैं, इसलिए हम कहेंगे कि इस ये ए प्रीमित रूप से अनेक हल हैं तो इसका जो तीसरा पार्ट है वो सत्य हो जाएगा थर्ड ओप्शन है जो वो सही होगा परसंद संख्याद दो है निमलिक समीकरणों में से परतेक समीकरण के चार हल लिखिए यहाँ पर हमें परतेक समीकर्ण के चार अल बताने हैं जैसे प्रस्ट नमबर एक में किया था हमने वहाँ पर तीन चार मान निकाले थे इसी प्रकार यहाँ पर भी हम परतेक समीकर्ण के चार चार मान निकालेंगे तो पहला पार्ट है उसको अल करते हैं फेस्ट दो एक्स जमा वाई पराबर साथ तो यहां पर हम एक्स कमान लेते हैं पहले एक्स कमान हमने लिया जीरो एक्स कमान जीरो लेंगे ति उसके लिए वाई कमान कितना आएगा इसमें एकनवे X कमान 0 रखेंगे तो यह हो जाएगा Y कमान हमारे पास आएगा 2 गुना 0 0 हो जाएगा Y बराबर 7 तो एक हमारे पास हल हो जाएगा इसका 0 और 7 यह इसका एक हल हो जाएगा इसके बाद हम लेते हैं X कमान 1 X कमान 1 लेंगे यहाँ पे रखेंगे y बराबर हो जाएगा 2 उदर जाके गट जाएगा 7 गटा 2 यानि y कमान हमारा हो जाएगा 5 हमें x कमान यहाँ पर एक रख्या तो 2 गुणा 1 2 जमा y बराबर 7 तो y हो जाएगा 7 गटा 2 5 तो एक अल हो जाएगा 1 और 5 इसी प्रकार X कमान लेते हैं 2 या Y कमान मिले सकते हैं X कमान लिया हमने 2 X कमान 2 यहाँ पर रखेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा 2 गुना X यानि 2 जमा Y बराबर 7 यहाँ से हमारे पास Y बराबर हो जाएगा 7 गटा 4 यानि 3 तो एक इसका हल हो जाएगा 2 X की वैल्यू 2 और Y की वैल्यू 3 यह तीसरा हल हो जाएगा एक वैल्यू हम Y की लेकर देख सकते हैं Y कमान लिया हमने 0 इस समीकन में रखेंगे 2X जमा Y यानि 0 बराबर 7 इसको हल करेंगे 2X बराबर 7 यहाँ से X कमान हो जाएगा 7 बटे 2 तो हमारा जो तीसरा चौथा हल हो हो जाएगा X कमान 7 बटे 2 और Y कमान 0 यह इसका चौथा हल होगा यह तीसरा यह दूसरा तीस प्रकार से हमने इसके 4 हल निकाल दिये X और Y के अलग-अलग मान ले करके अगला पार्ट है सेगिंड पार्ट यह हमारा फेस्ट पार्ट था सेगिंड पाई X जमा Y बराबर 9 इसके भी हमें 4 अल बताने है तो यहाँ पर हम पहले X का मान लेके चलते हैं X और Y के मान को हम कुछ भी ले सकते हैं तो हमने X का मान लिया 0 X का मान 0 इस समीकन में रखेंगे तो यह हो जाएगा पाई गुना 0 0 और Y बराबर आ जाएगा 9 तो पहला लो जाएगा 0 और 9 X का मान 0 और Y का मान 9 अब लेते हैं X का मान यह समी करना है हमारा अब लेते हैं अगला X कमान लेते हैं एक X अमने लिया एक यहाँ पे रखेंगे पाई गुणा एक्स एक्स यह नि एक जमा वाई बराबर नो इसको अल करेंगे तो वाई बराबर आ जाएगा नो गटा पाई गुणा एक पाई तो नो गटा पाई तेक अल हो जाएगा एक कुमा दूसरा य कमान नो गटा पाई दूसरा हमारा यह हो जाएगा अब हम लेंगे एक मान वाई का ले लेते हैं वाई कमान हमने लिया जीरो समीकन में रखेंगे y की जगे 0 तो πाई गुणा x πाई x जमा 0 बराबर 9 यहां से हमारे पास πाई x बराबर आएगा 9 x बराबर हो जाएगा 9 बटे पाई तेक हमारे पास हल हो जाएगा x कमान 9 बटे पाई और y कमान 0 यह इसका तीसरा हल होगा एक आमें और बताना है तो हम लेलेंगे x कमान दो लेलेंगे x कमान 2 लीजिए x बराबर दो लीए, हमने यहां पिर रखेंगे πाई गुणा x यहनी 2 जमा y बराबर 9 यह उजाएगा 2πाई जमा y बराबर 9 और यहां से हमारे पास y कमान आजाएगा 9 गटा 2 पाई तो हलो जाएगा 2 x कमान 2 y कमान 9 गटा 2 पाई एक इसका यह हलो जाएगा चोथा किस प्रकार से हम 4 नहीं आने को हल निकाल सकते हैं x और y के कुछ भी मान रखिए और मारे पास हल आते रहेंगे तीसरा पार्ट है x बराबर 4y तो यहाँ पर हम सबसे पहले x कमान लेके चलते हैं 0 x कमान 0 के लिए y कमान क्या होगा यहाँ पर 0 रखिएगे तो y भी हमारा क्या हो जाएगा 0 क्योंकि यहाँ पर रखिएगे x बराबर 0 तो 0 बराबर 4y तो y ब्राबर 0 बटे 4 यहीं जीरो तो एक हल हो जाएगा हमारा 0 और 0 यह इसका पहला हल हो जाएगा फिर हम लेते हैं x कमान 1 एक कमान आएगा 1 ब्राबर 4 y और यहां से y ब्राबर हो जाएगा 1 बटा 4 तो दूसरा हालोगा एक और Y है एक बटा चार ये दूसरा लो जाएगा अब लेंगे हम Y कमान ले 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 लेक्स का भी ले सकते हैं y कमान 0 लेंगे तो उसके लिए x बराबर हो जाएगा 4 गुना 0 यानि 0 तो यहाँ पर तीसरा हाल हमारा हो जाएगा 0,0 x कमान भी 0 और y कमान भी 0 चोथा y कमान एक और ले लेते हैं हम लेते हैं यहाँ पर y कमान 1 y कमान एक यहाँ पर रखेंगे तो x बराभर हो जाएगा 4 गुना y 4 गुना 1 यानि 4 तो हमारा हाल हो जाएगा 4, 1 x कमान 4 y कमान 1 यह इसका 4 हाल हो जाएगा तो यह पहला है यह दूसरा यहाँ पे था दूसरा हमारा यह तीसरा है यह चोथा है यहाँ पर है यह इसको मैं लिख देता हूं दूसरा X कमान एक Y कमान एक बटा च्यार यह दूसरा हल है यह तीसरा और यह चोथा परसंद संक्या तीन है बताइए कि निमलिक्त हलों में से कौन कौन समीकर्ण X माइनस दो Y बराबर 4 के हल है और कौन कौन हल नहीं है तो यहाँ पर हम एक समीकर्ण दिया हुआ है X माइनस दो Y बराबर 4 और हम यह बताना है कि इन चारों में से कौन से समीकर्ण के हल है और कौन से हल नहीं है तो मैं एक-एक को चेक करेंगे तो मैंने बता था कि हल मौलूम करने का क्या तरीका है कि समीकर्ण का हल भै होगा जिसके अंदर हम जब समीकर्ण में हम चर के मान X और Y यांपर चर है तो समीकर्ण में जब हम चर का मान रखेंगे X का और Y का मान तो उस समीकर्ण को संतुष्ट करना चाहिए कहने का मतलब यह है कि इस समीकर्ण के अंदर जब हम X का और Y का मान रखेंगे तो इस समीकर्ण का यह दायापक्स और यह यह बायापक्स और यह दायापक्स दोनों क्या हो जाने चाहिए बराबर तो हम कहेंगे कि यही समीकन का हाल है तो हम एक एक करके चेक करते हैं पहला लेते हैं 0,2 हमने पहला लिया 0 और 2 यह X का मान यहाँ पर 0 है और Y का मान 2 है रखेंगे इसके इसमीकन में X 0 गटा 2 गुना Y 2 यह हमारा आना ची किसके बराबर है 4 के बराबर यह आएगा घटा के 4 घटा के 4 बराबर है 4 यह गलत है क्योंकि घटा और 4 और जमा 4 बराबर नहीं होते हैं तो यह समीकन को संतोष्ट नहीं कर रही है तो यह हाल नहीं होगा तो हम कहेंगे कि ये इसका हाले ये जो है 0,2 ये हाले नहीं है अब हम लेंगे दूसरा पार्ट 2,0 दूसरा X का मान है यहाँ पर 2 और Y का मान है 0 ये समीकन में रखेंगे X की जगे 2 गटा 2 Y, Y है 0 और ये हमाना आना चीए 4 के बराबर हाल करेंगे 2 गटा 2 गुना 0,0 दो में से गटा 0,2 बराबर 4 यहाँ पर दोनों पक्स बराबर नहीं है क्योंकि 2 और 4 बराबर नहीं होते तो ये भी हमारा क्या है गलत है कि 2 और 4 बराबर नहीं है तो ये भी समीकन का हाल नहीं होगा हाल नहीं है अब लेंगे हम पार्ट तीसरा 4,0 एक्स का मान है 4 और वाई का मान है 0 रखेंगे 4,0 यानि एक्स का मान है 4 और वाई का मान है 0 इसमें रखेंगे समीकन में एक्स माइनस 2 वाई बराबर 4 में एक्स यानि 4 गटा 2 गुना वाई, वाई है 0 याना चीए 4 के बराबर ये हो जाएगा 4 गटा 2 गुना 0,0 बराबर अना चीए 4 के च्यार में इस जिरोगा च्यार च्यार बराबर च्यार यहाँ पर हमारा दोनों पक्स बराबर होगे कि च्यार बराबर च्यार यानि होता है मैं पता है तो यह क्या है यहाँ पर सही है तो यह X और Y के मान इस समीकर्ण को संतोष्ट कर रहे हैं इसलिए यह हल होगा चार और 0 समीकर्ण का हल है आब इसके बाद हम चेक करेंगे फॉर्थ पार्ट फॉर्थ पार्ट है वरगमूल 2 कोमा 4 वरगमूल 2 X का मान यहाप्र है वरगमूल 2 और Y का मान है 4 वरगमूल 2 यह समीकन के अंदर रखेंगे तो रखेंगे एक्स एक्स यानी वरगमूल दो गटा दो गुणा वाई वाई है च्यार वरगमूल दो याना ची च्यार के बराबर अल करेंगे वरगमूल दो गटा अब यहां पर 4 गुणा दो 8 आठ वरगमूल दो बराबर 4 अना चीए वरगमूल दो कॉम लेंगे यहां बचेगा 1 गटा 8 बराबर 4 वरगमूल दो गुणा 1 गटा 8 हो जाएगा गटा के 7 और याना चीए 4 के बराबर लेकिन यह माइनस 7 वरगमूल दो बराबर 4 नहीं हो सकता जो कि 4 का और माइनस 7 वरगमूल दो अलग-अलग हैं तो यह क्या हमारा गलत इन मानों ने समीकर्ण को संतोष्ट नहीं किया तो यह समीकर्ण का हल नहीं होगा तो लिखेंगे यह भी समीकर्ण का हल नहीं है तो इन 4 में से अभी तक सिरफ 4 और 0 जो टीसरा उप्चन था वही समीकर्ण का हल है हुआ है अब पांचवा पार्ट उसको लेके देखेंगे पांचवा है एक एक यानि एकस का मान एक और वाई का मान भी एक समीकर्ण में रखेंगे X गटा 2Y X यानि 1 गटा 2 Y Y है 1 बराबराना चीए 4 के 1 गटा 2 बराबर 4 गटा का 1 बराबर 4 4 और गटा का 1 बराबर नहीं होते ये भी गलत है ये मान भी समेकन को संतोस्ट नहीं करते गलत है इसलिए हम लिखेंगे ये एक एक भी समेकन का हल नहीं है तो सिरफ तीसरा पार्ट जो है 4,0 ये एकस का मान 4 और Y का मान 0 वही समेकन का हल होगा बाकि कोई भी समेकन का हल नहीं होगा तो हमारा जो तीसरा पार्ट है 4,0 ये सिरफ समेकन का हल है और नहीं है परसंद संक्याच चार है के कमान ग्याद कीजिए जबकि X बराबर 2 Y बराबर 1 समीकर्ण 2X जमा 3Y बराबर के का एक हल हो बहुत इंपोर्टन स्वाल है प्रिक्षा की दरश्टी से तो आईए इसको करते हैं बिल्किल आसान तरीके से समझें यहाँ पर हमें K का मान निकालना है और हमें दे रख्या है कि X का मान 2 और Y का मान 1 इस समीकर्ण का हल है यहाँ पर हमें दिया हुआ है कि यह इसके हल है तो हल है इसका मतलब क्या होता मैंने बताया था आपको कि कोई भी मान दे रख्या वो समीकर्ण का हल तभी होगा जब वो चर के मान X और Y के मान उस समीकर्ण में रखने पर दोनों पक से बराबर हो जाएं तो यहाँ पर यह मान दिया हुआ है पहले से कनफर्म है कि इसके हल हैं तो X और Y के जो मान हैं समीकर्ण में रखेंगे और फिर हल करके K कमान निकाल लेंगे तो आईए इसको हल करते हैं बहुत easy question है X कमान और Y कमान में दिया हुआ है 2X जमात 3Y बराबर की ये एक समीकर्ण दिया हुआ है 2 चरके अंदर एक ये रेखिक समीकर्ण है इसके हल है X बराबर 2 और Y बराबर 1 दिये गए समीकर्ण के हल है इसलिए ये समीकर्ण को संतोष्ट करेंगे समीकर्ण को संतोष्ट करेंगे यानि कि समीकर्ण के अंदर हम इनके मान रखेंगे तो X बराबर 2 और Y बराबर 1 समीकर्ण नमबर इसको मैं एक मान लिया समीकर्ण नमबर एक में मान रखने पर X वे Y का मान समीकर्ण एक में रखने पर तो यही मान रखते हैं 2X, X यानिकी 2, जमा 3, गुना Y, Y है 1 बराबर दे रख्या है K के यहां से 4, जमा 3, बराबर K और यह हो जाएगा 7 बराबर K यानिकी K बराबर है 7 तो यह K का मान हो जाएगा तो बहुत ही easy और बड़ा ही important question है तो उम्मीद घरता हम आपको इसमाज में आया होगा धन्यवाद